Hello guys, I am ruchika jain and हम होम साइंस के कुछ चैप्टर के बारे में स्टडी करेंगे। और होम साइंस के जैसे कि आप सभी जानते हैं बहुत सारे पेपर्स होते हैं, जैसे इसमें कुछ मोस्टली सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट हुआ, फैब्रिक अपेरल डिज़ाइनिंग हुआ, फूड एंड न्यूट्रिशंस हुआ, रिसोर्स मैनेजमेंट है, चाइल्ड डेवलपमेंट है, एक्सटेंशन है। तो इसके हमने एक छोटा सा रूप बना लिया है, ठीक है। इसके, इसी के अंतर्गत जो पेपर्स होते हैं उन पेपर्स के कुछ टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। और आप चाहें तो जो आपको टॉपिक ऐसे हों कि जो समझ में नहीं आते हों तो आप उन्हें हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, तो हम सबसे पहले उन्हीं टॉपिक को समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे, सबसे पहले है ह्यूमन डिसीज़ यानी कि मानव रोग। मानव रोग जो है वो एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है होम साइंस में। होम साइंस में इन्हें इनफैक्ट सभी पेपर्स में सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक माना जाता है। हम मोस्टली नोट्स हैं सब कहीं ना कहीं से प्रोवाइड हो ही जाते हैं, लेकिन इसको एक समझना बहुत टिपिकल होता है। हम लोग जानते भी हैं, समझते भी हैं, लेकिन एक बार फिर भी इसके बारे में थोड़ा सा हम रिवीजन कर लेते हैं। जैसे कि मानव रोग यानी कि ह्यूमन डिसीज़। ह्यूमन डिसीज़ में जो <clears throat> रोग होते हैं नॉर्मली हम सभी जानते हैं, जैसे बुखार है, अब इस टाइम कोरोना चल रहा है, ओमिक्रोन चल रहा है, ये इनसे अलग भी कुछ रोग होते हैं, या ये कैसे रोग होते हैं, कैसे हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं, उन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो रोग जो होते हैं मोस्टली दो प्रकार के होते हैं, जन्मजात रोग और उपार्जित रोग। जैसे यहाँ पे लिख रहा है रोग को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। फर्स्ट है जन्मजात रोग और सेकंड है उपार्जित रोग। तो जन्मजात रोग जैसे कि नाम से स्पष्ट है, जन्मजात यानी कि वे रोग जो जन्म के समय से ही शरीर में होता है, सिंपल सा है। तो जन्मजात रोग कौन से होते हैं, यानी कि जो हमारे बाय बर्थ यानी कि जन्म से ही हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, जन्म से ही हमारे शरीर में होते हैं, ठीक है, उनको कहते हैं जन्मजात रोग। नेक्स्ट है उपार्जित रोग। उपार्जित रोग यानी कि जो जन्म के बाद, जन्म के बाद शरीर में होता है। अब जैसे है ओमिक्रोन चल रहा है या खांसी है, जुकाम है, किसी को कुछ भी है, तो वो क्या होता है जन्म के बाद ही, जरूरी नहीं है कि वो जन्म से ही हमारे शरीर में हो, क्या होता है वो जन्म के बाद, यानी कि वो कौन सा रोग कहलाएगा हमारा, उपार्जित रोग, ठीक है। अब उपार्जित रोग भी दो प्रकार के होते हैं, संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग, ठीक है। संक्रामक रोग मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है टॉपिक, लेकिन इसके साथ ही हमें जानना ज़रूरी होता है कि असंक्रामक रोग हालांकि होते कौन से हैं। तो दिख रहा है आपको सभी को। तो संक्रामक रोग, तो संक्रामक रोग कौन से होते हैं, ऐसे रोग जो वायु, जल, भोजन, कीट तथा शारीरिक संपर्क के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को होता है, यानी कि कौन से रोग? जो वायु यानी कि हवा के द्वारा या पानी के द्वारा या भोजन के द्वारा या कीट या शारीरिक संपर्क के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो जाता है, उसको हम कैसे कहते हैं? संक्रामक रोग। जैसे कि आपने सुना होगा कि जो जैसे कोरोना हुआ था तो कोरोना में क्या हुआ था कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है। क्यों? क्योंकि वो एक तरीके का कैसा रोग था? संक्रामक रोग था। वो एक तरीके से संक्रामक रोग था, वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, दूसरे से तीसरे व्यक्ति में या उसके संपर्क में जितने व्यक्ति आते थे सबको वो रोग हो जाता था। तो ऐसे ही रोग हैं जैसे हैजा हुआ, चेचक हुआ, छोटी माता हुआ, कुष्ठ रोग है, खसरा, ये सब कैसे रोग हैं? ये सब हैं आपके संक्रामक रोग, ठीक है। अब हम देखते हैं असंक्रामक रोग। असंक्रामक रोग कौन से होते हैं? ऐसे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलते। कैसे रोग? कुछ रोग ऐसे होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो जाते हैं, लेकिन कुछ रोग ऐसे होते हैं जो हमारे शरीर में खुद के किसी भी मिनरल्स की कमी से कह सकते हैं या खुद की बॉडी पार्ट्स या किसी भी एंजाइम से या किसी भी चीज़ की कमी होने के कारण बॉडी में वो रोग हो जाता है, तो हम उसको कहते हैं असंक्रामक रोग। जैसे हार्ट डिसीज़ हुआ यानी कि हृदय रोग हुआ या डायबिटीज़। और डायबिटीज़ तो ऐसे होती नहीं कि मेरे पास कोई बैठा उसको डायबिटीज़ है तो या मुझे भी हो जाएगी। डायबिटीज़ कैसी है कि हमारे शरीर में खुद में ग्लूकोज की कमी होने के कारण क्या हो जाता है, हमें डायबिटीज़ हो जाता है, ठीक है, ओके। अब ये तो हो गया संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग। अब हम पढ़ेंगे प्रोटोजोआ से होने वाले रोग कौन से हैं, कैसे रोग जो प्रोटो मोस्टली एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि प्रोटोजोआ से कौन से रोग होते हैं। तो प्रोटोजोआ से कौन सा रोग होता है? पायरिया हुआ, निद्रा रोग हुआ, पेचिस हुआ, काला ज्वर, ये कैसे हैं? प्रोटोजोआ से। अब एक रोग होता है मलेरिया, नाम सभी ने सुना मलेरिया, एग्जाम में पूछा भी जाता है कि मलेरिया कैसा रोग है, किसके कारण होता है, ठीक है, या इससे हमारा कौन सा अंग प्रभावित होता है। अब है यह रोग प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होता है। इस रोग का वाहक मादा एनोफिलीज मच्छर है, ठीक है। प्रभावित अंग कौन सा है इसका? प्लीहा। और लक्षण क्या है? जाड़ों के साथ बुखार, ठीक है। इसमें क्या होता है, आरबीसी यानी कि हमारी जो होती है लाल रक्त कणिकाएं जो होती हैं वो कम हो जाती हैं, ठीक है। समझ में आया इतना टॉपिक? ओके। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा निद्रा रोग यानी कि सोने की बीमारी, है ना। कई बार हम लोगों को सोना बहुत पसंद आता है, हम कहते हैं हमें नींद आ रही है, सोना है, सोना है, सोना है, लेकिन ये एक सोने वाली बीमारी भी होती है, ठीक है। यह रोग ट्रिपेनोसोमा नामक परजीवी से होता है। इस रोग का वाहक सीसी मक्खी होता है, ठीक है। कौन सा रोग होता है इससे? सीसी मक्खी। प्रभावित अंग कौन सा है? मस्तिष्क। और लक्षण क्या है? शारीरिक तथा मानसिक निष्क्रियता व बहुत नींद के साथ बुखार, ठीक है। कई बार हम कहते हैं ना कि हमें आज नींद ही नींद आ रही है, आलस आलस आ रहा है, तो वो हमारे या तो सोने की ये, ये एक या दो दिन में कभी-कभी नहीं होता है कि हो जाती है, लेकिन मोस्टली कई बार ऐसा हो कि हमें पाँच छः दिन या लगातार ही ऐसा लगे कि हमें नींद ही नींद आ जा रही है और हम सो ही रहे हैं, हमें बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, तो हमें ये कौन सा रोग हो जाता है, सोने की बीमारी, ठीक है। अब नेक्स्ट रोग है हमारा पायरिया रोग। पायरिया रोग क्या है? यह रोग एंटी अमीबा जिजमी वेलिस नामक प्रोटोजोआ से होता है। क्या पायरिया आपने नॉर्मली भी सुना होगा कि कुछ लोगों के हमें दांत पीले पीले से दिखाई देते हैं, उनके मुंह में से हमें अजीब सी स्मेल होती है, तो हम कहते हैं कि आपको अपने डेंटिस्ट को दिखाना चाहिए, कहीं आपके पायरिया तो नहीं लग गया है, ठीक है। फिर नॉर्मली जो हमारे आसपास के लोग होते हैं वो हमें घरेलू एडवाइस भी देने लगते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए, लौंग का पानी पीना चाहिए, मेथी का पानी भी पीना चाहिए, लेकिन हमें इन सबको देखते हुए भी एक बार अपने अच्छे डेंटिस्ट को दिखाकर इस बीमारी का पता लगाना चाहिए और इसका हमें उपाय करना चाहिए, ठीक है। इस रोग के व्यक्तियों को विटामिन सी युक्त पदार्थ प्रचुर मात्रा में लेने चाहिए, ठीक है। अब है नेक्स्ट रोग है पैचिस। पैचिस है, यह रोग एंटी अमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ से होता है। प्रभावित अंग कौन सा है इसका? आंत। और लक्षण क्या है? खून, खून के साथ दस्त, यानी कि हमारे जो कई बार लूज मोशन होते हैं तो हम कहते हैं ना बहुत ज़्यादा लूज मोशन होता है, लेकिन अगर लूज मोशन में ब्लड आ जाए तो इट्स वेरी क्रिटिकल कंडीशन, तो हमें क्या करना चाहिए, तुरंत ही डॉक्टर के पास जाना चाहिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर आगे हम और भी डिशीज़ रह गई हैं तो फिर हम उनके बारे में आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। Okay, thank you student.